हाय गाइस, आप देख रहे हैं technical analysis course Telegram channel से लाइव स्ट्रीम। और आज 11 तारीख के दसवां महीना सन 2022 और हम 12 तारीख के लिए मार्केट का प्रेडिक्शन करने वाले हैं। तो बाज़ार क्या बोल रहा है, क्या वाकई बाज़ार गिरना चाहता है? Nifty और bank Nifty का हालचाल वीडियो में। गाइस सबसे पहली बात देखिए, आप देख रहे हैं Nifty का वन डे चार्ट स्ट्रक्चर, मतलब एक दिन की एक कैंडल के ऊपर एल्गोरिथम का चार्ट स्ट्रक्चर देख रहे हैं। और इस स्ट्रक्चर के अनुसार मैं आपको बता दूं, first of all daily chart पर सेलिंग का सिग्नल चल रहा है लाइव, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बड़ा सा रेड कलर का पोल पंद्रह हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये से डेली चार्ट का सेलिंग सिग्नल बन चुका है। Point number one note down कीजिएगा, डेली चार्ट पर सेलिंग का सिग्नल है कहाँ से? सत्रह हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये से। सेकेंडरी आवरली चार्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए आवरली चार्ट पर भी Nifty बाइंग सिग्नल में लेकर गया, बट सत्रह हज़ार चार सौ बीस सर रिजेक्शन लेकर आया बड़ा वाला। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब साफ है कि मार्केट अब नीचे जाना चाहता है। ये बात मार्केट बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ क्लियरली, एल्गोरिदम भी यही बोल रहा है। इसके बेस पर देखो अभी हाल लाइव मार्केट में तकरीबन आठ बजने वाली है और S G X market future जो है क्लोजिंग देकर गया है, अभी तक चालू है, सोलह हज़ार नौ सौ बत्तीस चल रहा है और सोलह हज़ार नौ सौ अस्सी की क्लोजिंग है, तकरीबन दस एक पॉइंट नेगेटिव है, ज़्यादा कोई बड़ी गिरावट नहीं है, बट सत्रह हज़ार के नीचे है। वार्निंग करने वाली बात यही थी कि मैंने सत्रह हज़ार के बिलो क्रैकडाउन कहा था मार्केट में, जैसे कि आपको ला, लास्ट टाइम प्रेडिक्शन में याद होगा। क्या हो सकता है? तो देखिए पहला टारगेट है सोलह हज़ार नौ सौ का, नोट डाउन के लीजिए कर लीजिएगा Nifty का। और अगला टारगेट है सोलह हज़ार आठ सौ से लेकर सोलह हज़ार सात सौ पचास तक के टारगेट हैं, मतलब Nifty इतना पॉइंट और गिर सकती है। ये टारगेट्स हैं हमारे पास स्क्रीन पर। सेकेंडरी bank Nifty के बारे में बात की जाए तो bank Nifty भी तकरीबन मुझे नेगेटिव ही दिखाई देती है डेली चार्ट स्ट्रक्चर में। पहली बात तो यह कि bank Nifty पर सेलिंग का सिग्नल चल रहा है, वो भी कहाँ से एग्जैक्टली बता रहा हूँ मैं। पहले डेली चार्ट पर सेलिंग का सिग्नल चल रहा है उनचालीस हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये की प्राइस से, और यहीं से ही सेकेंडरी कैंडल ने भी रिजेक्शन दिखाया था, आपको याद होगा। तो अभी चार दिन पहले जो कैंडल बनी थी, जिसका जो छः अक्टूबर की थी, उसने हाई भी तकरीबन उनचालीस हज़ार पाँच सौ पिचासी की प्राइस से तकरीबन पाँच सौ अस्सी रुपये की प्राइस से तकरीबन यहाँ पर रिजेक्शन दे दिया था, यहाँ पर एग्जैक्टली दे दिया था। तो यहाँ से रिजेक्ट होकर मार्केट गिर रहा है, ऊपर नहीं जा रहा है। पॉइंट नंबर वन। तो और ये जो ट्रेंड था, हम जो मार्केट का जो ट्रेंड लेके चल रहे थे कि एक ये ट्रेंड लाइन होती है, तो ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग अभी तक क्लोजिंग देकर गया। मतलब ये जो हम ट्रेंड लाइन लगा रहे हैं आप लोगों के सामने, तो कलर इसका मैं चेंज करता हूँ, आप लिखा आप लोगों को दिखाई देगी, रेड कलर की लाइन लगाते हैं, चलो ठीक है। ये बड़ी ये जो रेड कलर की लाइन bank Nifty कल के दिन तोड़ सकता है, तो मुझे लगता है कि bank Nifty इस ट्रेंड को ब्रेक करता हुआ अगली जो कैंडल का लो है वो यहाँ तक आपको दिखाई देगा, मतलब thirty eight thousand one hundred one hundred and thirty का, मतलब अड़तीस हज़ार एक सौ तीस के करीब करीब यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ सकता है।
ये सपोर्ट जोन है, यदि यहाँ पर नहीं संभला Nifty तो फिर आपके लिए अगला टारगेट है तकरीबन सैंतीस हज़ार छः सौ पचहत्तर का, और फिर bank Nifty लोज तोड़ता हुआ सैंतीस हज़ार चार सौ चौबीस को लेकर सैंतीस हज़ार और सैंतीस हज़ार पाँच सौ की, सॉरी छत्तीस हज़ार पाँच सौ की तैयारी कर लेना फिर तो, क्योंकि bank Nifty क्रैश हो जाएगा फिर ज़ोरदार। ओके, तो यहाँ पर Nifty और bank Nifty का प्रेडिक्शन दे चुका हूँ। मुझे लगता है कि मार्केट संभलते हुए नज़र तो बिल्कुल नहीं आ रही। अमेरिकन मार्केट्स के हालचाल में देखा जाए तो पहली बात तो यहाँ पर ना बहुत इंटरेस्टिंग एक बात है जो अभी तक नोटिस नहीं किया आप लोगों ने। जहाँ से सेलिंग का सिग्नल लगा रहा हूँ वहाँ से अभी तक तकरीबन मार्केट तकरीबन 11.40% ड्रॉप हो चुका है। इसका मतलब क्या है, बत्तीस हज़ार छः सौ से डाउ जोन्स नेगेटिव गिर रहा है एवरीडे डेली चार्ट पर, और तकरीबन 12% का रिटर्न माइनस रिटर्न दे चुका है। और Nifty अभी तक मात्र कितनी गिरी है, कितनी गिरी है बताऊँ, सेलिंग के सिग्नल के अकॉर्डिंग टू यहाँ तक का लोज तक का, तो एग्जैक्टली चार परसेंट गिरा है मात्र। तो ये मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि वहाँ पर अमेरिकन मार्केट्स में ना तो सेलिंग है ना तो बाइंग है, क्योंकि हंड्रेड पॉइंट माइनस है, कोई बड़ी बात नहीं है। सेकेंडरी, या तो जिएंगे या तो मरेंगे। सत्रह हज़ार के ऊपर जीने की आ, लिखा है कि मार्केट चलेगा ऊपर, तेजी में चलेगा। यदि सत्रह हज़ार के नीचे खुले कल के दिन तो फिर तो गिरना तय है, फिर से गिरावट की शुरुआत कर लेना। तो ये मेरा वार्निंग वीडियो है स्पेशली आप लोगों के लिए। तो आज मैं यूट्यूब पर वीडियो नहीं डाला हूँ, इसके लिए मैं आज टेलीग्राम पे ही डाल रहा हूँ। ओके, तो वार्निंग समझ लेना, सत्रह हज़ार के नीचे क्या है जो कि मैं बता चुका हूँ, और सत्रह हज़ार के ऊपर क्या है, मतलब लक्ष्मण रेखा है सत्रह हज़ार, इसके ऊपर या नीचे बाज़ार है बस। ठीक है, thank you, tata, bye bye, good night. और यदि कोई सवाल हो तो चैट बॉक्स में डाल दीजिएगा। Thank you.